दोस्तों T V S I Cube S T जिसे कहते हैं सबसे वेटेड व्हीकल है इस टाइम में मैं कहूँ तो भाई इसे पूरा एक साल हो चुका है, इसे कहते हैं अभी तक इसका डिलीवरी का कोई कंफर्मेशन नहीं निकल के आ रहा है। बाकी मैं बात करूँ भाई T V S I cube की तो भाई कंपनी अभी बेस और एस मॉडल पे ही फोकस कर रही है। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। आज आपको मैं बताने वाला हूँ कि भाई अब हमें T V S I cube S T का वेट करना चाहिए या नहीं चाहिए। वैसे मैंने आपसे कहा था कि कि मैं आपको जून में बताऊँगा, पर भाई देखो हालात ऐसे हुए हैं कि भाई अब मुझे आपको बताना ही पड़ेगा कि आपको वेट करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।
और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है फेंक के मारो मोमबत्ती।
तो दोस्तों मैं बात करूं तो भाई फरवरी में, जहाँ पे मुझे फरवरी में एकदम एक्साइटमेंट हो गई थी, कंपनी ने कहा था कि मार्च में हम एक ऑफिशियल update देंगे एस टी को लेके, पर इसे कहते हैं कब अप्रैल आ गया इसके बाद पता नहीं चला। फिर कंपनी से कहते हैं अचानक ही डिलीवरी डेट से कहते हैं मई 2023 कर दी। इसके बाद भाई फिर कहता है काफ़ी मेरा वेट ओवर हो गया। फिर मैंने आपसे कहा था कि भाई आप जून तक रुक जाना इस वीडियो में। अब दोस्तों भाई देखो मैंने अभी कल ही से कहते हैं फिर दोबारा डीलर से बात करी और कस्टमर केयर से जिसे कहते हैं मैंने दो, दोनों से बात करी। भाई वहाँ से जिसे कहते हैं दोनों रिस्पॉन्स एकदम नेगेटिव निकल के आ रहे हैं, इन्होंने कोई भी पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं दिया है इसको लेके। तो भाई देखो पहले आपको बताता हूँ मैं कस्टमर केयर का। देखो कस्टमर केयर ने कहा है कि हो सकता है कि जुलाई में प्राइस रिवील हो जाए, शायद उन्होंने कहा है कि शायद, ये भी कंफर्म नहीं है भाई। और उन्होंने कह दिया है कि डिलीवरी तो आप अभी भूल ही जाइए कि अभी आपको डिलीवरी मिलने वाली है। पहला काम ये हुआ कि इनकी जो प्राइस रिवील करेंगे और भाई इसके बाद से कहते हैं डिलीवरी में भी टाइम लगेगा। तो भाई ये थी कस्टमर केयर की जिसे कहते हैं बात। अब मैं आप बता दूँ डीलर की, तो भाई डीलर ने भी साफ कह दिया है कि हमारे पास अभी तक कोई इसे कहते हैं कुछ अता पता नहीं है, tvs ने हमें कोई कुछ ऐसा बताया नहीं एसटी के बारे में। बस कंपनी का फोकस है बेस और एस मॉडल पे। इसे कहते हैं कंपनी ने कह रखा है कि इसे कह हो सके तो बेस और एस मॉडल की सेल्स बढ़वाएं। और भाई खुद tvs कंपनी ने एसटी को लेके कोई भी कंफर्मेशन नहीं दी डीलर को। तो भाई देखो इससे पता चलता है कि भाई कंपनी बिल्कुल भी मूड में नहीं है अभी डिलीवर करने के। मैं भाई आपसे कहूँगा कि भाई आप मूव ऑन कर लीजिए, छोड़ दीजिए इस कंपनी को कि भाई ये कब डिलीवर करेगी, क्योंकि भाई एक इंतज़ार करने का भी एक समय होता है। अब ये थोड़ी कि भाई कि पूरा इंतज़ार इसमें ही लगा दे। अब भाई देखो जो इंतज़ार कर सकता है वो कर ले। मैं क्यों इंतज़ार कर रहा हूँ? क्योंकि भाई से कहते हैं कि मैं भी अब भाई मेरा भी इसे कहते हैं अब सब्र ख़त्म हो चुका है और अब मेरा भी कुछ ऐसी ही मूड बन रहा है कैंसिलेशन करने का। अभी मैंने कैंसिल नहीं किया है, पर से कहते हैं कि मैं कैंसिल इसे कर सकता हूँ। अब भाई बाकी रही देखो आपकी, अगर भाई अगर आप में अगर थोड़ा भी अगर आप में पेशेंस है तो आप वेट कर सकते हैं। पर भाई देखो अभी आपको इसे कहते हैं चार से पाँच महीने कम से कम लेके चलने पड़ेंगे।
बाकी भाई देखो जून जुलाई में अगर प्राइस आ जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है। बाकी भाई जब इनके एफ़ यू के सेक्शन में गया था तो मुझे सब्सक्राइबर ने बताया था कि एफ़ ए क्यू में जनवरी से वो जून 2023 की डेट दिखाई जा रही है, जिसको लेके मैंने चेक किया तो हाँ वो बात बिल्कुल सही है। पर भाई इसको भी लेके अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है कंपनी की तरफ़ से, लिखा तो उन्होंने है। अब भाई बाकी देखते हैं कि जून में आती भी है या फिर नहीं आती है। बाकी भाई देखो ये कंफर्म है कि डिलीवरी को लेके अभी कोई update नहीं है tvs के पास। अब भाई मैं वेट कर रहा हूँ simpleone के update को लेके। simpleone का इवेंट है तेईस मई को। मुझे देखना है कि simpleone क्या update देती है डिलीवरी को लेके या फिर वो कहाँ से शुरू करती है डिलीवरी। बाकी भाई अगर आप किसी दूसरे व्हीकल पे मूव ऑन करना चाहते हैं तो आप जैसे एथर हो गई और जैसे कहते हैं tvs का जो iqube और बेस मॉडल है उनकी प्राइस काफ़ी बढ़ चुकी है, जिसको लेके मैं काफ़ी खफा हूँ tvs से। बाकी भाई मैं ola की बताऊँ तो मुझे इसकी बॉडी बिल्कुल भी पसंद नहीं लगती, इसे कहते हैं फाइबर की है। बाकी भाई आप बजाज पे जा सकते हो। बाकी भाई जो ये बजाज और एथर जैसे स्कूटर है ना, बस मुझे इनमें एक ही दिक्कत लगती है रेंज को लेके। बाकी भाई स्कूटर बहुत अच्छा है, मैंने इन्हें बहुत ही क्लोजली तरीके से देखा है। बाकी भाई vida जिसे कहते हैं, vida की भी गाड़ी सही है, सस्ती हो चुकी है tvs के मुकाबले। आपको इसे कहते हैं 95 से लेकर 100 के बीच में रेंज दे देगी। बाकी भाई मैं बताऊं कि आपको लेनी चाहिए नहीं चाहिए, तो भाई देखो मैं अभी वेट करूंगा, जिसे कहते हैं T V S I cube S T का थोड़ा सा वेट करूंगा। बाकी भाई मुझे आपको ये बताना जरूरी समझा, क्योंकि भाई काफ़ी लोगों के मैसेज आ रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम वेट करें भी या नहीं करें, आप हमें बता दीजिए, हम इतना इंतज़ार नहीं कर सकते हैं। काफ़ी कमेंट आते हैं कि भाई हमने तो कैंसिल कर दिया है, हम ola पे चले गए, एथर पे चले गए। बाकी भाई जो एम्पियर वगैरह और ओकाई के जो स्कूटर हैं, मैंने इनको इतना क्लोजली नहीं देखा है, तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप लें। बाकी भाई आपने अगर इन पर सर्च कर रखा है, अगर आपको लगता है कि स्कूटर काफ़ी अच्छे हैं तो आप इन पे भी जा सकते हैं। बाकी भाई मैं से कहते हैं मैं आप वही ev लूँगा जिसे कहते हैं जिसकी भाई कम से कम डेढ़ सौ किलोमीटर रेंज तो होनी चाहिए। भाई सौ किलोमीटर रेंज मेरे हिसाब से इनफ नहीं है बिल्कुल भी। सौ किलोमीटर रेंज मतलब इसे कहते हैं काफ़ी दिमाग में वो लग रहा है कि भाई इसे कहते हैं कि अब तो उसे चार्जिंग पे लगाना लगा, एक जिसे कहते हैं ना रेंज का खतरा लगा रहता है हमेशा। तो भाई देखो मैं वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करूँगा, ऑलरेडी थोड़ी वीडियो लंबी हो चुकी है। अगर आप भाई रुकना चाहे तो रुक सकते हैं tvs पे। बाकी भाई जो मूव ऑन करना चाहे वो कर सकते हैं। बाकी भाई मैंने आपको बता दिया कि डिलीवरी का अभी कोई चांस नहीं है। तो दोस्तों मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें।